Hello everyone, welcome to hpcompetitiveexams। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे हमीरपुर बोर्ड की तरफ से कंडक्ट किया गया जूनियर इंजीनियरिंग का question paper, जिसका पोस्ट कोड है 901। ये आपका एग्जाम हुआ है 11 अगस्त 2021 को मॉर्निंग शिफ्ट में, ठीक है। आज के दिन में एग्जाम हुआ है मॉर्निंग शिफ्ट में। तो इसका जो नॉन टेक्निकल पार्ट है, जीके का जो पोर्शन है, वो हम इसमें डिस्कस करते हैं। देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन, बाबा कांशीराम को पहाड़ी गांधी की उपाधि किसने दी थी? ठीक है, यहाँ से कई काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं, देखिएगा। तो बाबा कांशीराम को पहाड़ी गांधी की जो उपाधि दी थी वो दी थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, एक तो डायरेक्टली पूछता है कि पहाड़ी गांधी के नाम से किसे जाना जाता था, ठीक है, तो आपको याद करना है बाबा कांशीराम को। और दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो हमीरपुर बोर्ड का जो ट्रेंड चला हुआ है, वो जो फेमस पर्सनैलिटीज़ है हिमाचल प्रदेश की, जितने फेमस पर्सनैलिटीज़ रहे हैं हिमाचल प्रदेश के, वहाँ से जरूर पूछता है कि वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है। तो इनका भी काफ़ी दफ़ा पूछा गया कि बाबा कांशीराम जो है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट से हैं, तो इनको ये बिलोंग करते थे कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट को। इसके साथ साथ जो सरोजिनी नायडू जी थी, उन्होंने पहाड़ी बुलबुल एक और इनको उपाधि दी थी, किस चीज़ से, इन्हें एक और नाम से जाना जाता था पहाड़ी बुलबुल के नाम से। और साथ ही साथ आपको याद करना है कि इन्होंने एक प्रण लिया था, एक ओथ ली थी, शपथ ली थी कि जब तक हमारा देश जो है आज़ाद नहीं हो जाता, कौन से रंग के कपड़े डालेंगे, काले रंग के कपड़े, ठीक है। जब हमारे जो सुखदेव जी थे, है ना, भगत सिंह जी थे, जब उन्हें जो है फांसी दे दी गई थी, उस समय इन्होंने जो है एक शपथ ली थी कि जब तक देश आज़ाद नहीं हो जाता तो मैं काले कपड़े डालूंगा। लेकिन जो है इनका जो देहांत है वो पहले ही हो गया था 1943 में। अब आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि सुखदेव और राजगुरु भगत सिंह जी को फांसी किस ईयर में मिली थी, ठीक है, कब जो है उन्हें फांसी दी गई थी। नेक्स्ट देखिएगा, जल्दी जल्दी हम सॉल्व कर लेते हैं। गुरु घंटाल मठ हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो गुरु घंटाल जो मोनेस्ट्री है लोकेटेड है कहाँ पे, लाहौल स्पीति के अंदर। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। इसी को जो है आ, कुछ एक एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा गंडोला, गंडोला मोनेस्ट्री, ठीक है। तो इसी का नाम है गंडोला मोनेस्ट्री, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपने। गुरु घंटाल मोनेस्ट्री और गंडोला मोनेस्ट्री एक ही है, ये कहाँ पे लोकेटेड है, लाहौल स्पीति के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा बड़भाग सिंह मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? बाबा बड़भाग सिंह मेला ये मनाया जाता है ऊना डिस्ट्रिक्ट के अंदर। कहाँ पे? ऊना डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है, आप वेबसाइट से जो है डायरेक्टली डाउनलोड कर लीजिएगा इसे। तो यहीं पे भी कभी कभार जो है क्वेश्चन जो है थोड़ा सा अगर डिफिकल्ट पूछेगा या थोड़ा जो है ट्रिकी क्वेश्चन पूछेगा तो पूछा जाता है कौन से विलेज के अंदर, तो आपको याद करना है ये मायरी विलेज, मायरी या मैरी करके एक विलेज है ऊना डिस्ट्रिक्ट के अंदर, वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। सीकरी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान के लोगों द्वारा लोगों का जो है लोक नृत्य है? सीकरी।
कहाँ का जो है लोक नृत्य है सिकरी फोक डांस, ये है चंबा डिस्ट्रिक्ट। ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। चंबा से देखिएगा, मैं तीन, तीन जो प्रीवियस पेपर में पूछे गए हैं डांस में वो, वो आपको बता रहा हूँ। एक तो यहाँ से पूछा जाता है ढेपक, ठीक है, मैं पहले भी आपसे डिस्कस कर चुका हूँ कि ढेपक के बारे में भी पूछा जाता है जो कि चंबा डिस्ट्रिक्ट का है, और किकली, किकली पूछा जाता है, किकली भी जो है चंबा डिस्ट्रिक्ट का है, और इसके साथ साथ झांझर, ठीक है, झांझर तो मैक्सिमम बच्चों को पता होगा झांझर का, लेकिन किकली और ढेपक, ठीक है, इसे भी पूछा जाता है। और साथ ही साथ आपको याद करना है सिकरी, ये भी कहाँ का है, चंबा डिस्ट्रिक्ट का एक फोक डांस है। नेक्स्ट है हिम, हिमालय, हिमालय पर लाल छाया बुक वाज रिटन बाय, तो हिमालय पर लाल छाया बुक के किसने लिखी है, शांता कुमार जी द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन नंबर ए सी जो है हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश में कितने नगर निगम है, तो बहुत बार रिपीट हो रहा है क्वेश्चन बार बार। हिमाचल प्रदेश में टोटल म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की बात करें कितने हैं, पाँच है, ठीक है, मैंने आपको बताया था पहले जो है तीन हुआ करते थे, अभी दो जो है नए बने हैं, तो अभी टोटल कितनी संख्या होगी यहाँ पे, पाँच होगी है म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की। नेक्स्ट ये हिमाचल प्रदेश में किस जल विद्युत परियोजना की उच्चतम जनन क्षमता है, हाईएस्ट जनरेशन कैपेसिटी किसकी है, तो सबसे ज़्यादा है पार्वती की। किसकी, पार्वती की। ये कहाँ पे है आपकी, ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ती है। रिपीटेड क्वेश्चन है, ये भी रिपीट हुआ है क्वेश्चन, तो कहीं ना कहीं जो आपके एग्जाम हो रहे हैं, ठीक है, उनमें से दो तीन क्वेश्चन जो है आने वाले एग्जाम में भी रिपीट होते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, Him Sama programme was launched in HP on which day, ठीक है, हिमसमा जो कार्यक्रम है ये कब शुरू हुआ था हिमाचल प्रदेश में, तो हिमसमा जो कार्यक्रम है ये शुरू हुआ था पाँच फरवरी दो हज़ार आठ को। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। हिमसमा के बारे में जान लीजिएगा, हिम समा, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जा सकती है, फुल फॉर्म नहीं भी पूछेंगे तो भी आपको जो है पता होना चाहिए। ये क्या है, Himachal state wild area network, किससे जुड़ा हुआ है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से, ठीक है। पूछा जा सकता है कि ये स्कीम किससे जुड़ी हुई है, तो इसकी फुल फॉर्म अगर आपको याद होगी, पता होगा, सुना होगा, तो आप इसे जो है इजीली टैकल कर सकते हैं। Himachal Pradesh state wild area network, ठीक है, और हिमाचल जो है फर्स्ट स्टेट बना था इस तरह की जो है योजना लॉन्च करने वाला, पाँच फरवरी दो हज़ार आठ को जो है ये शुरू हुआ था ये प्रोग्राम। नेक्स्ट देखिए, सैनिक स्कूल हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है। देखिए कल मैंने आपको एक पेपर जो सॉल्व करवाया था उसमें रॉरिक आर्ट गैलरी पूछा था, उसमें जो चार ऑप्शन दे रखे थे उसमें उसमें भी एक सुजानपुर का नाम था। उस टाइम मैंने डिस्कस किया था कि सुजानपुर में क्या है, सैनिक स्कूल है, ठीक है। वहीं से देखिए क्वेश्चन आज रिपीट हुआ है, सुजानपुर के अंदर क्या है, हमारा सैनिक स्कूल लोकेटेड है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा। गुलेर रियासत की स्थापना, ठीक है, ये क्वेश्चन ऐसे हैं जिन्हें आप आंख बंद करके जो है टिक कर सकते हैं क्योंकि रिपीट हो रहे हैं, न जाने कितने एग्जाम में जो है ये रिपीट हो चुके हैं। हरिचंद जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है सिरमौर, सिरमौर रियासत का अंतिम शासक कौन सा था, अंतिम लास्ट की बात की गई है यहाँ पे, तो अंतिम जो शासक था इसका नाम था राजेंद्र प्रकाश। ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी बन जाएगा हमारा राइट आंसर। नूरपुर का पुराना नाम, तो ओल्ड नेम, ओल्ड नेम जो है बार बार पूछ रहा है, ओल्ड नेम वाला चैप्टर करके जाइएगा। ओल्ड नेम ऑफ नूरपुर, तो इसका जो ओल्ड नेम था इसका नाम था धमेरी, क्या नाम था, Dhameri. Option number D right answer बन जाएगा। अच्छा किरग्राम किसका था, किरग्राम भी पूछा जाता है, किरग्राम है बैजनाथ का।
ये है बैजनाथ का ओल्ड नेम देवरा, ठीक है। देवरा जो है अभी हाल फिलहाल के जो दो दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम है ना, इसी में सामने आया है, ठीक है। उससे पहले इतना जो है इस पर फोकस नहीं था हमीरपुर बोर्ड का, लेकिन अभी बार बार पूछ रहा है। ये ओल्ड नेम है जुब्बल का, कहाँ का? जुब्बल का। बनेड़ कहाँ का है? बनेड़ है आपका सुंदरनगर का। सुंदरनगर का ओल्ड नेम क्या है? ये है बनेड़, ठीक है। इसके अलावा पूछता है हंडूर जो कि नालागढ़ का है, जसवां पूछ लिया जाता है जो कि ऊना का है। बल्हा घाटी हिमाचल प्रदेश की किस जिले में स्थित है? तो बल्हा वैली कहाँ पे है? ये मंडी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट वैली है यहाँ की, बल्हा घाटी मंडी डिस्ट्रिक्ट। बादल बादल हिमनद हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यह पड़ता है आपका कांगड़ा के अंदर, ऑप्शन नंबर बी। अच्छा मुझे बताइएगा बादल जो ग्लेशियर है यहाँ से कौन सी रिवर निकलती है? यहाँ से कौन सी रिवर निकलती है? कमेंट करके बताइएगा। वैदिक नेम ऑफ चिनाब रिवर, ठीक है, चिनाब का जो है वैदिक नाम क्या होगा? तो इसका वैदिक नाम है आस्किनी, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। टोटल नंबर ऑफ रिवर की बात करें हिमाचल प्रदेश की कितनी है? इंपॉर्टेंट जो रिवर है पाँच, ठीक है। उनकी ट्रिब्यूटरीज पूछी जाती है कि उनकी सहायक नदियाँ कौन सी है, उनके ओल्ड नेम क्या थे, संस्कृत नेम क्या थे, वैदिक नेम क्या थे। ये जो है यहाँ से तीन दो तीन टाइप के जो है क्वेश्चन बनते हैं। भारतीय नौसेना में ने हाल ही में किस देश से M H sixty Romeo helicopter जो है प्राप्त की है? रोमियो हेलीकॉप्टर कहाँ से प्राप्त किए है? इसी क्वेश्चन को मॉडिफाई करके हमीरपुर बोर्ड पूछ लेता कि एम एच सिक्सटी क्या है, ठीक है। तो ये रोमियो हेलीकॉप्टर है जो कि हमने कहाँ से लिए है? यूएसए से, ऑप्शन नंबर सी। ये जो करंट अफेयर आ रहे हैं ये आ रहे हैं जून और जुलाई 2021 के, ठीक है। तो देखिएगा जुलाई तक पहुंच गया है हमीरपुर बोर्ड, ये इसने शुरू किया था आपका सितंबर से, ठीक है। सितंबर से करंट अफेयर पूछने शुरू किए थे, सितंबर बीच में नवंबर दिसंबर स्किप करके फिर जनवरी फरवरी, ठीक है, फिर मार्च, मार्च में एक दो क्वेश्चन पूछे, उसके बाद डायरेक्टली अभी जो है जून जुलाई पे स्किप हो गया, तो जून जुलाई के करंट अफेयर कर लीजिएगा जो भी नए आने वाले एग्जाम है। नेक्स्ट है जहां वोट वहां vaccination campaign is recent initiative of which institution, ठीक है। तो ये किसने शुरू किया है ये अभियान जो है कहाँ ने? ये दिल्ली गवर्नमेंट ने शुरू किया है। दिल्ली के जो अभी करंट टाइम में सीएम है केजरीवाल जी, ठीक है। कौन सी पार्टी से है? आम आदमी पार्टी। नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है आई फैमिलिया नामक डाटाबेस हाल ही में किस संगठन द्वारा लॉन्च किया गया? आई फैमिलिया, तो आई फैमिलिया जो है ये लॉन्च किया गया इंटरपोल द्वारा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये भी जून जुलाई का करंट अफेयर है। इंटरपोल का हेडक्वार्टर पूछ लिया जाता है तो फ्रांस के अंदर है, लियोन ये कहाँ पे है? ये है फ्रांस के अंदर इंटरपोल का हेडक्वार्टर। नेक्स्ट जो है रीजनिंग के क्वेश्चन है, ठीक है, इन्हें मैं लास्ट में आपको करवा दूंगा। यहाँ से देखते हैं हम कौन सा सामान्य रूप से जो है पॉलीमाइड कहलाता है, जिसका जो सामान्य नाम क्या है? पॉलीमाइड। ये है नाइलॉन। नाइलॉन से भी काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। अभी भी पीछे जैसे पूछा गया था, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको पता है पहला रेशा है जो कि मनुष्य द्वारा बनाया गया था, इसकी खोज पूछ ली जा सकती है, ठीक है। इसकी खोज जो है किसने की थी? तो डॉक्टर वी एच कैरोथर्स करके थे।
वी एच कैरोथर्स, ठीक है, डॉक्टर वी एच कैरोथर्स, इन्होंने जो है नायलॉन की खोज की थी। नेक्स्ट देखिएगा, एक गैस पहले रक्त में प्रवेश करती है और फिर डैश की प्रक्रिया द्वारा जो है इसमें से बाहर निकल जाती है, ठीक है। तो किस प्रक्रिया द्वारा? तो ये डिफ्यूज़न, ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर ए, विसरण द्वारा जो है बाहर निकल जाती है। इकलौता सांप जो घोंसला बनाता है, ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इकलौता सांप, सिर्फ एक ही ऐसा सांप है जो कि घोंसला बनाता है, उसका नाम क्या है? King cobra. नेक्स्ट है, एक कांच का गिलास चटक जाता है यदि तप्त जल इसमें डाला जाए। अगर गर्म जल जो है हम गिलास के अंदर डाल दें एकदम से तो क्यों चटक जाता है, क्यों टूट जाता है, ठीक है। यह अंदर और बाहर से जो है बराबर रूप से फैलता है, इसलिए जो है टूट जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। महायान बौद्ध धर्म में उपदेश देने के लिए किस भाषा को अपनाया गया था? देखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें जो है कन्फ्यूजन जरूर होगी। आ, इसमें जो मैक्सिमम टिक लगे होंगे वो लगे होंगे पाली भाषा पे, ठीक है, लेकिन जो इसका करेक्ट आंसर है वो है संस्कृत भाषा। देखिए जो बौद्ध जी थे, ठीक है, जो महात्मा बौद्ध थे, उन्होंने जो अपने उपदेश दिए थे वो दिए थे पाली भाषा के अंदर। उन्होंने जो अपने उपदेश दिए थे वो दिए थे पाली भाषा के अंदर। लेकिन जैसे आपको पता है जो फोर्थ बौद्धिस्ट काउंसिल थी, चौथी जो बौद्ध परिषद थी, उसके बाद बौद्ध जो है महायान और हीनयान दो शाखाओं में बंट गया था, ठीक है। उसके बाद जो महायान थे, इन्होंने पूछा जा रहा है कि उन्होंने कौन सी भाषा को अपनाया था, अपनाने की बात की जा रही है, ठीक है। इन्होंने अडॉप्ट किया था संस्कृत को बाद में। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा यहाँ पे? Option number C right answer बन जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी राजदूत था, ठीक है, तो यूनानी राजदूत कौन था इसके दरबार में? ये था मैगस्थनीज, है ना, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसने एक पुस्तक लिखी थी, इसका नाम था इंडिका, जिसके बारे में पूछा जाता है। मुगल बादशाह बहादुर शाह टू को अंग्रेजों द्वारा निर्मित किया गया, ठीक है, उन, उस हरा दिया गया था और भेजा गया, ठीक है। कहाँ भेजा था? इसे रंगून में भेज दिया गया था, रंगून की जेल में। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा। चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? Who build the Char Minar? तो ये कुली कुतुब शाह द्वारा जो है बिल्ड की गई थी। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। अभी क्वेश्चन राइज होता है कि चार मीनार है कहाँ पे? तो हैदराबाद के अंदर। कहाँ पे है चार मीनार? ये है आपकी हैदराबाद के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा, फर्स्ट भारतीय भारतीय विधायिका में नमक कर पर आक्रमण करने वाले प्रथम राष्ट्रीय नेता, ठीक है। मुझे पता है क्वेश्चन जो है आपको क्लियरली विजिबल नहीं हो रहे होंगे, लेकिन देख लीजिएगा, ठीक है, क्वेश्चन को सुन लीजिएगा। भारतीय विधायिका में नमक कर पर जो है सबसे पहले किसने आक्रमण किया था? तो Mahatma Gandhi. Option number B जो है हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। अठारह सौ उनानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा प्रकाशित प्रथम साप्ताहिक अखबार कौन सा था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा प्रकाशित प्रथम साप्ताहिक अखबार था वॉइस ऑफ इंडिया। कब? 1889 में। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा? ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा।
नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय मूलतः मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त अन्य कितने न्यायाधीशों द्वारा बना होता है? ठीक है, जो मुख्य न्यायाधीश होता है उसके अतिरिक्त अन्य सात और जो है न्यायाधीश होते हैं। Option number B right answer बन जाएगा। संसद का अपर सदन कौन सा होता है? अवर सदन, ठीक है, अगर हम यहाँ पे इंग्लिश में क्वेश्चन को देखें which is the lower house, ठीक है, लोअर हाउस कौन सा होता है? तो लोअर हाउस होता है लोकसभा। आपको इसी तरीके से याद करना है लोअर हाउस, ठीक है, ए भी एल से पढ़ता है, लोकसभा भी एल से पढ़ता है, इस तरीके से याद कर लीजिएगा। लोअर हाउस इसे बोलते हैं, राज्यसभा को बोला जाता है अपर हाउस, तो क्या बोलता है? अपर हाउस। और यहीं से आपको दो चीज़ें याद करनी है जो कि पूछी जाती है। एक पूछा जाता है house of people, house of people, house of people किसका दूसरा नाम है? तो लोकसभा, ठीक है, लोकसभा को ही हाउस ऑफ पीपल के नाम से जानते हैं। लेकिन जो राज्यसभा है इसे हम क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं council of states. Council of states के नाम से जाना जाता है किसे? राज्यसभा को, ठीक है। राज्यसभा की जो मिनिमम एज है ज्वाइन करने की वो कितनी है? तीस साल, और लोकसभा की आपकी पच्चीस साल। लोकसभा का कार्यकाल पाँच साल का, राज्यसभा का कार्यकाल छः साल का। भारतीय संविधान में मूलतः कितनी अनुसूचियां हैं? टोटल शेड्यूल कितने हैं भारतीय संविधान के अंदर? तो अभी टोटल शेड्यूल है बारह, ठीक है, बारह शेड्यूल है। कमेंट करके बताइएगा बारहवां जो शेड्यूल है वो किससे डील करता है आपका, पंचायती राज से या म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन से, ठीक है, म्यूनसिपल जो कमेटीज होती है उनसे। नेक्स्ट देखिए, भारतीय unit trust UTI, union trust of India is located, ठीक है, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई के अंदर। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है, बंद अर्थव्यवस्था का अर्थ एक अर्थव्यवस्था से है जिसमें होता है। तो बंद अर्थव्यवस्था ये परसों भी आई थिंक पूछा गया था question paper में। तो इसका मतलब होता है नो एक्सपोर्ट एंड और इम्पोर्ट, ठीक है, ना तो जो है बाहर जाता है सामान ना अंदर आता है, ठीक है, किसी भी देश में ना तो इंपोर्ट होता है ना एक्सपोर्ट होता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा गुजरती है, तो अंतर्राष्ट्रीय जो डेडलाइन है वो कहाँ से गुजरती है? बेरिंग जल संयोजी से। ऑप्शन बेरिंग जो स्ट्रेट है वहाँ से ये निकलती है, इसके पैरेलल है, इसे हम 180 डिग्री रेखा या जीरो डिग्री लाइन भी बोलते हैं, ठीक है। भारत का जो मानक समय है वो कितना है? वो इससे साढ़े पाँच घंटे आगे है, ठीक है, साढ़े पाँच घंटे आगे है। नेक्स्ट देखिएगा, वायु के वास्तविक जल वाष्प की मात्रा क्या कहलाती है? Actual water vapour of air is known as क्या? एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, निरपेक्ष आर्द्रता इसे हम बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आर्द्रता को किसमें मापा जाता है? परसेंटेज में। नेक्स्ट देखिएगा, सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो सबसे बड़ा द्वीप जो है वो है ग्रीनलैंड। सबसे बड़ा आइलैंड जो है वो है ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड की जो है कैपिटल पूछी जा सकती है आपसे, where is the capital of Greenland. तो इसकी जो कैपिटल है वो कहाँ पे है? वो है न्यू।
N W K, ठीक है, इसकी कैपिटल है। हुसैन सागर झील कहाँ स्थित है? हुसैन सागर झील लोकेटेड है हैदराबाद। अभी इसी क्वेश्चन को जो है दो तीन तरीके से मॉडिफाई करके पूछा जाता है कि कौन सी झील हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच में है, ठीक है, हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच में कौन सी झील है? तो हुसैन सागर ही है जो कि हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच में लोकेटेड है। शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पे है? तो ये कर्नाटका में है, कावेरी नदी के ऊपर। कहाँ पे? कर्नाटका के अंदर। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड हजार्ड्स, ठीक है, आपको इसमें H Z A R D O U S, option number C. Meaning of the idiom, ठीक है, ईडियम दे रखा है आपके पास, इसका मीनिंग क्या होता है? In double quick time, in double quick time यानी कि बहुत ही ज़्यादा fast, very quickly, very quickly हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सिनोनिम बताना है आपको प्रेरोगेटिव का, ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा बनेगा इसका, इसका जो मतलब होता है वो होता है स्पेशल राइट, ठीक है, तो प्रिविलेज हो जाएगा हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। प्रिविलेज देख लीजिएगा, इसकी जो स्पेलिंग है, इसकी जो स्पेलिंग है वो है P R I V I L G, ठीक है, इसे जो है आपका स्पेलिंग करेक्शन में भी पूछ लिया जाता है कि find the correctly spelled word, वहाँ पे भी जो है इसकी स्पेलिंग दे दी जाती है। You must dispense dash his service, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? विद his service. पावक का संधि विच्छेद, तो पावक का जो संधि विच्छेद होगा पो जमा अक, पो जमा अक जो है, ठीक है, पो पो बोलते हैं वैसे इसको, जमा अक, ये जो है आपका इसका संधि विच्छेद हो जाएगा पावक का। काम पुरुष, ठीक है, काम पुरुष में जो है कौन सा समास है, इसमें है तत्पुरुष समास। कौन सा समास है इसमें? तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर डी। रेशमी में प्रत्यय बड़ी की मात्रा है, तो हमारा यहाँ पे प्रत्यय कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे ई प्रत्यय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। पीताम्बर का पर्यायवाची, तो पीताम्बर का पर्यायवाची कौन सा होगा, यहाँ पे होगा मुकुंद, ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा, सी। तो ये question paper था, I hope आपको अच्छा लगा होगा आज का वीडियो। अगर अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आप नए हैं, और लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि और भी जो है आगे आपको इस तरह से हेल्पफुल वीडियो प्रोवाइड कराई जाए। Thank you for watching us, have a good day.